Chocolate Kaise Banti Hai? राहुल और रीना के चाचा जी अमेरिका में एक चॉकलेट कंपनी में काम करते थे। जब वह भारत आए तो उनके लिए ढेर सारी चॉकलेट लाए। राहुल और रीना इतनी तरह की चॉकलेट देखकर दंग रह गए। उन्होंने कहा, चाचा जी, आप जब पहले आए थे तो आपने बताया था कि कैसे लैटिन अमेरिकी आदिवासियों ने चॉकलेट की खोज की थी।
लेकिन ये नहीं बताया कि चॉकलेट बनती कैसे है।
बेटा, चॉकलेट बनने की कहानी बहुत रोचक है। चॉकलेट में सबसे महत्वपूर्ण तत्व कोको ककाओ नामक वृक्ष से प्राप्त होता है। ये वृक्ष लगभग चालीस फीट ऊंचे होते हैं, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में दूसरे वृक्षों के साथ पैदा होते हैं।
ये क्षेत्र कहाँ है?
ये भूमध्य रेखा के दस से बीस डिग्री की पट्टी पर स्थित है। कोको के बड़े वितरक हैं Ivory Coast, Ghana, Indonesia, Nigeria, Brazil, Cameroon, Ecuador, Dominic गणराज्य और पपुआ न्यू गिनी। अन्य जाने माने उत्पादक देश हैं Madagascar, Malaysia, Mexico, Caribbean island Grenada व क्यूबा और पैसिफिक आइलैंड समोआ।
अच्छा चाचा जी, इन वृक्षों से कोको कैसे प्राप्त होता है?
बच्चों, ककाओ वृक्ष पर बड़े बड़े फल लगते हैं, जिनकी लंबाई तीस सेंटीमीटर तक होती है। ये भूरे पीले रंग के होते हैं। एक फल में बीस से चालीस तक बीज निकलते हैं। बीज का ऊपरी खोल चमड़े की झिल्ली की तरह होता है। इसके अंदर से दो गिरी निकलती हैं। कोको फल को चीरकर इसके बीजों को उसी के खोल में सड़ने दिया जाता है।
रीना को नाक सिकोड़ते देख चाचा जी हंसे और बोले,
<laughs> असल में इसके गूदे में अम्ल और क्षार दो तरह के पदार्थ होते हैं। इससे इनके भीतर एक रासायनिक क्रिया होती है जिसे फर्मेंटेशन कहते हैं। इससे इसके गूदे में खमीर उठता है, जिससे इसका फ्लेवर बढ़ जाता है और इसमें सुगंध आने लगती है। जितने ज्यादा दिन इन्हें रखा जाए, फ्लेवर उतना ही बढ़ता जाता है। आमतौर पर एक सप्ताह तक इन्हें ऐसे ही रखा जाता है। इन बीजों को फिर सुखाने के लिए धूप में रखा जाता है। इस दौरान इनकी खुशबू को महसूस किया जा सकता है। बड़ी फैक्ट्रियों में इन्हें इलेक्ट्रिक ड्रायर से सुखाया जाता है। इन बीजों का रंग अब और गहरा भूरा हो जाता है।
पहले इन बीजों की पॉलिश पैरों से इन पर डांस करके की जाती थी, लेकिन अब ये काम मशीनों से किया जाता है।
डांस की बात पर रीना और राहुल की हंसी छूट गई। चाचा जी भी मुस्कुराए। उन्होंने फिर बताया,
<laughs> अब इन बीजों को गोदामों में भेज दिया जाता है। फिर इन्हें ऐसी मशीनों में डाला जाता है जिनसे इनकी सारी गंदगी और लौह तत्व अलग हो जाते हैं। फिर इसके बाद इन्हें चॉकलेट प्लांट में भेज दिया जाता है।
चॉकलेट प्लांट तो बहुत बड़ा होता होगा ना चाचा जी?
हां राहुल, यहां कई मशीनें होती हैं। इन बीजों को रोस्टिंग मशीन में डाला जाता है। इस मशीन में भाप की नलियां होती हैं। गर्म भाप के बहने के कारण मशीन के अंदर की हवा भी गर्म हो जाती है। इसके अंदर पंखे लगे होते हैं जिनके कारण सभी बीज एक जैसे भुन जाते हैं। इससे बीज की गिरी भुरभुरी हो जाती है। फिर इसे विनोइंग मशीन में भेज दिया जाता है, जहां फटकने से इसका छिलका टूटकर अलग हो जाता है। अब इस गिरी का खट्टापन दूर करने के लिए फिर इसकी क्षार के साथ प्रक्रिया कराई जाती है। इसके बाद शुरू होती है इसे पीसने की प्रक्रिया। कूटने और पीसने की मशीन में पहले कोको द्रव बनता है, फिर इस द्रव को बिलोया जाता है, जिससे कोको बटर और केक बनता है। इस केक को फिर तोड़ने और पीसने वाले संयंत्र में ले जाया जाता है, जिससे गहरे भूरे रंग का कोको पाउडर प्राप्त होता है। चॉकलेट के निर्माण में कोको बटर, चीनी, दूध का पाउडर व वनीला आदि कुछ फ्लेवर मिलाए जाते हैं। इसके लिए स्वचालित मशीनों से ये मिश्रण डोजिंग और मिक्सिंग प्लांट में चला जाता है। यहां इसका पेस्ट बन जाता है। अब इस पेस्ट को कंचिंग मशीन में भेजा जाता है, जिससे चॉकलेट की ढलाई के वक्त इसमें से चिपचिपाहट और नमी के अंश दूर हो जाएं। सांचों में ढली चॉकलेट को मशीन से सुखाकर पैकिंग डिवीजन में रैपरिंग के लिए भेज दिया जाता है।
अच्छा, तो ऐसे बनती है चॉकलेट फैक्ट्री में। तब चाचा जी ने बताया कि उनकी कंपनी के भारत में भी प्लांट हैं। एक दिन वह दोनों को चॉकलेट प्लांट दिखाने जरूर ले जाएंगे। ये सुनकर राहुल और रीना के चेहरे खिल उठे।